नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल BDP INVESTMENT में। आज के वीडियो में बात करने वाले हैं दोस्तों IT SECTOR के ऊपर, जहां पे बहुत ही ज़्यादा गिरावट आ रही है। गिरावट पीछे का के रीजन देखें तो दोस्तों आप सबको पता ही है कि INFOSYS के क्वार्टर फोर के नंबर बहुत ही उत्साहजनक नहीं रहे और TCS में भी सेम है। और बाकी जो अभी दोस्तों जो प्लेयर्स के नंबर आएंगे वहां पे भी मार्जिन के ऊपर इम्पैक्ट आने की संभावनाएं हैं और उसी की वजह से दोस्तों दो दिग्गज की वजह से पूरा मार्केट जो IT SECTOR है वो नेगेटिव चल रहा है। अब आज भी आप देखेंगे कि माइनस टू परसेंट की गिरावट आई है। क्या एक गिरावट जारी रहेगी या फिर हमें अब ये गिरावट खत्म हो गई है, जो वैल्यूएशन थे जो बहुत ही स्ट्रेस थे, तो क्या अभी आपको बाय करना चाहिए, कौन से इंपॉर्टेंट लेवल है उसके ऊपर बात करेंगे दोस्तों। तो निफ्टी IT का दोस्तों गिरावट है और आप देखिए एम्फेसिस देखिए, विप्रो देखिए, TCS देखिए, सब में गिरावट है, कोई बचा नहीं है दोस्तों। वहाँ पे MINDTREE देखिए minus eight percent, LTI minus eight point thirty two percent, बहुत ज़्यादा गिरावट है दोस्तों। INFOSYS थ्री परसेंट, तो बहुत सब में गिरावट आई है। तो दोस्तों गिरावट में हमेशा मौका ढूंढना चाहिए या फिर यहाँ से निकल जाना चाहिए। दोस्तों मौका भी होता है, धोखा भी होता है, तो हमें समझना है कि यहाँ पे हमें मौका मिलेगा और कौन से स्टॉक है जहाँ पे हमें मौका बन सकता है। दोस्तों पहले हमारा दिग्गज जो INFOSYS, जिसकी वजह से शुरुआत हुई मार्केट में गिरावट की, और इसके ऊपर न्यूज़ भी काफ़ी है, एक्सपर्ट भी काफ़ी ओपिनियन है, उसके ऊपर भी चर्चा करेंगे दोस्तों। INFOSYS में आप देखेंगे 1565 का प्राइस है, 3.48% की गिरावट, और पिछले पाँच दिनों में देखें तो 12.24% की गिरावट है। आप देखिए दोस्तों 1786 से बिल्कुल नीचे आए और बिल्कुल पायमाल हो चुका है ये स्टॉक, और एक मंथ के अंदर देखें तो 15% की गिरावट है। पर TCS में आप देखें तो 1.87% की गिरावट और पिछले पाँच दिनों में माइनस फाइव पॉइंट सेवेंटी सिक्स परसेंट की गिरावट है और एक मंथ के अंदर 4% की गिरावट है। यानी कि TCS जो है INFOSYS के कंपैरिजन में कम गिरा हुआ है। क्यों? क्योंकि दोस्तों TCS के नंबर इतने खराब नहीं थे जब हमने एनालिसिस एनालिसिस किया था इसके नंबर का, बट INFOSYS के नंबर को देख के बोला था पैनिक आएगा और बिल्कुल आ गया दोस्तों। बट बहुत ही ज़्यादा पैनिक आया और दोस्तों निफ्टी 50 में भी जो प्रॉब्लम चल रहा है, ग्लोबल सेल ऑफ हो रहा है, उसकी वजह से ये पैनिक और बढ़ गया है, बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया। तो अब क्या करना चाहिए, तो यहाँ पे थोड़े न्यूज़ के ऊपर चर्चा कर लेते हैं दोस्तों। IT sector outlooks, why is there a is there a little room for potential upside in a short to medium term? How can trend off? Next 3 to 6 months will be crucial for IT sector. Many sector to see pressure margins, say Krishna Kumar. Retail investor keep faith in a multi-year bull run as an institutions wavers. Jefferies Mahesh Nandurkar remain bullish on IT sector.
तो दोस्तों बाकी सब बोले ना बोले, बट IT sector कुछ भी हो दोस्तों मल्टी बैगर रिटर्न दिया है। आप बात करें INFOSYS की या तो फिर दोस्तों बात करें TCS की। दोस्तों यहाँ पे देखिए TCS बहुत ही मल्टी बैगर रिटर्न दे चुका है और INFOSYS भी मल्टी बैगर रिटर्न दिया है, उसमें कोई बेमत नहीं है। अब लेवल के ऊपर चलते हैं और वहां से समझने की कोशिश करते हैं क्या इंपॉर्टेंट लेवल है दोनों स्टॉक के अंदर दोस्तों। तो अब हम आ चुके हैं दोस्तों वीकली चार्ट के ऊपर, हम पहले चलते हैं और लेवल जो हमने निकाले वो क्या है उसको समझने की कोशिश करते हैं दोस्तों। स्विंग लो हमारा 13 मार्च 2020 का है और स्विंग हाई जो दोस्तों हमारा बना था उसी को हमने कंसीडर किया है और उसका 23.6% का रिट्रेसमेंट जो IT sector के लिए पर्टिकुलर TCS या IT, IT sector के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है, या तो INFOSYS के लिए भी। क्यों इंपॉर्टेंट है तो दोस्तों बिल्कुल सिंपल सी बात है, ये जो सारे स्टॉक है वो मल्टी ईयर बुल रन के ऊपर चले हैं, तो 23.6% के रिट्रेसमेंट को टच करके वापस जाते हैं। अगर समझ में नहीं आता है तो देखिए दोस्तों 22 अक्टूबर 2021 का देखिए कैंडल, यहाँ पे देखिए 26 नवंबर 3 दिसंबर का कैंडल लो बनाया 3397 यानी कि 3400 का, और वहीं से ऊपर गया। और दोस्तों जब अपना जो बात हुआ था दोस्तों लास्ट टाइम जब फरवरी में दोस्तों जब रशिया और यूक्रेन का जियोपॉलिटिकल इश्यू हुआ तब भी मैंने बोला था 3401 के आसपास बाय करो, तब दोस्तों पैनिक थोड़ा नीचे गया था, बट दोस्तों क्लोज तो नहीं आया था और वहीं से हमें बाउंस बैक मिला और फिर वहां पे गया। अब दोस्तों दोबारा आ रहा है 3471 के आसपास है, अभी 3439 है। जब भी मौका मिले 3400 के आसपास बाय करो। क्लोजिंग लेवल के ऊपर दोस्तों आप स्टॉप लॉस रखना, क्योंकि दोस्तों मार्केट में पैनिक आती है। लास्ट टाइम भी दोस्तों 2-3 कैंडल बना था और उसके बाद स्टॉक में बाउंस बैक हुआ था। यहाँ पे भी दोस्तों यहाँ से थोड़ा सा पॉजिटिविटी दिखा है आज TCS ने, और 20 days moving average high and low से भी काफ़ी दूर है। तो अगर जब भी मौका मिले 3401 के आसपास बिल्कुल लपक लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है दोस्तों। लॉन्ग टर्म में अच्छा ही दिया है और यहाँ पे भी अच्छा रहेगा। भले ही लोग बोले कि वैल्यूएशन हाई हो जाएंगे, ये हो जाएगा, बट दोस्तों स्टॉक जो है वो बहुत ही अच्छा है और काफ़ी अच्छा रिटर्न देने की संभावनाएं रख रहा है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों INFOSYS के ऊपर। TCS में हमने क्लियर कर लिया कि 23.6% का रिट्रेसमेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और क्यों इंपॉर्टेंट है वो मैंने पिछले वीडियोस में आपको बहुत बार बता चुका हूं, तो वो डिटेल में नहीं जाएंगे। अब आ चुके हैं दोस्तों यहाँ पे, तो वीकली चार्ट के ऊपर पहले तो समझ लेते हैं कि लेवल जो है स्विंग लो से स्विंग हाई कोई कनेक्ट किया है और 23.6% का रिट्रेसमेंट 1612 उसके नीचे है दोस्तों। एक चीज़ मार्क मार्क कर लेना दोस्तों वीकली चार्ट के ऊपर कि यहाँ पे दोस्तों गैप डाउन ओपनिंग है, रिजल्ट खराब है और वॉल्यूम में भी तेज तेजी दोस्तों बहुत ही ज़्यादा है दोस्तों। बहुत ही लंबे अरसे के बाद इतने सारे वॉल्यूम के बाद गिरावट आई है और जब कल का दिन था वो तो दोस्तों बहुत ज़्यादा पैनिक था और बहुत ही ज़्यादा दोस्तों नीचे से स्टॉक में बहुत ही अपवर्ड मूवमेंट आया और वहाँ पे होल्ड करने की कोशिश की, इवन 1621 के ऊपर आया दोस्तों स्टॉक, बट आज फिर से दोबारा गिरावट आई और ज़बरदस्त प्रेशर बना और दोस्तों लो बनाया है 1550 का और क्लोज भी दिया है दोस्तों बहुत नज़दीक, यानी कि थोड़ा सा नेगेटिव कैंडल भी मान सकते हैं और वॉल्यूम भी है और हमारा 23.6% का लेवल तोड़ दिया है दोस्तों स्टॉक ने। बट मैं आपको बोलूंगा अभी वीक खत्म नहीं हुआ है, वीकली चार्ट के ऊपर अगर नहीं तोड़ता है तो पैनिक करने की जरूरत नहीं है कि दोस्तों रोची सोया में भी हमने देखा था एक दो दिन नीचे चला गया, फिर सडन बाउंस बैक आता है और स्टॉक अपर चला जाता है। तो यहाँ पे INFOSYS में दोस्तों twenty days moving average high and low से काफी दूर है। अब ये स्टॉक बाउंस बैक का कैंडिडेट बन चुका है दोस्तों। दोनों स्टॉक दोनों में twenty days moving average high and low से काफी दूर है, तो बाउंस बैक का कैंडिडेट है। बट INFOSYS में मैं बोलूंगा कि वन सिक्स वन टू के ऊपर आके क्लोज दे फिर ही हम बाय करेंगे, उससे पहले नहीं करेंगे दोस्तों। बट बिल्कुल यहाँ पे सेल तो करना ही नहीं है, बिल्कुल अवॉइड करना है INFOSYS में। और दोस्तों लॉन्ग टर्म में बहुत ही बढ़िया रिटर्न दिया है, तो कोई दिक्कत वाली नहीं है। और TCS बिल्कुल वहां पे आके खड़ा हुआ है कि जहां पे उससे सपोर्ट मिल रहा है दोस्तों, तो सपोर्ट लेवल के आसपास आ चुका है। भले INFOSYS ने डेली चार्ट के ऊपर तोड़ा है बट वीकली चार्ट के ऊपर नहीं तोड़ा है, तो हमें वेट करना चाहिए, बेचना तो नहीं चाहिए। बट यहाँ पे अगर आपके पास नया लेना है तो वन सिक्स वन टू के ऊपर आए तभी करो। और दोस्तों अगर फ्री में डीमैट अकाउंट ओपन करना हो तो एंजल वन में ओपन कर लो, लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाली हुई है, वहाँ पे जीरो ब्रोकरेज का ऑफर चल रहा है, तो आप वहाँ पे क्लिक करके दोस्तों लिंक पे क्लिक करके दोस्तों फ्री में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। एक साल का एएमसी भी आपके लिए फ्री रहेगा दोस्तों, और आपको इक्विटी डिलीवरी भी फ्री रहेगी। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। ये वीडियो मैंने एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाए, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह लेके आप इसमें ट्रेड या निवेश कर सकते हैं। धन्यवाद।